आज हम लोग पहुंचे हैं सिरपुर और सिरपुर में हम आपको ये दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि यहाँ पर जो खुदाई हुई पुरातत्व विभाग सरकार द्वार द्वारा और जो यहाँ नागार्जुन फाउंडेशन उसके सुराई जी सुसई जी जो उसके जो वो हैं यहाँ रहते हैं उनके उनके द्वारा खुदाई की गई। तो उसको हम आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि वो किस तरह से खुदाई हुई और किस तरह से यहाँ पर बौद्धों के अवशेष निकले, बौद्ध संस्कृति निकली और बौद्ध विहार निकले, बौद्धों के शिक्षा केंद्र निकले और जो बाजार है उस समय बाजार हुआ करते थे वो निकले। आप ये देख रहे होंगे सामने जो टीला है, इस तरह के जो टीले थे तो यहाँ पर बहुत सारे कई हजार टीले यहाँ पर हुआ करते थे। तो सबसे पहले जो यहाँ खुदाई हुई थी उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ तिरपन में यहाँ खुदाई हुई थी। जो टीले जितने भी खोदे गए, खोदने के बाद, टीले खोदने के बाद वो वहाँ पर जो उनके नीचे जो निकले वो बौद्धों के अवशेष निकले, बौद्ध विहारों के अवशेष निकले। इस तरह के जो हम आपको बता रहे हैं कई हजार टीलों की खुदाई हो चुकी है और अभी लगभग सात सौ टीले, सात सौ टीले यहाँ सिरपुर में बाकी हैं, जिसकी तरफ सरकार का कोई ध्यान नहीं है, भारत सरकार का कोई ध्यान नहीं है, राज्य सरकार का कोई ध्यान नहीं है। तो उन टीलों की खुदाई होनी बहुत ज़रूरी है। अभी बहुत सारे यहाँ बौद्ध अवशेष निकलेंगे। आप देख रहे होंगे हम यहाँ जो पहुँचे हैं ये स्वास्तिक विहार, स्वास्तिक विहार सिरपुर, जिला महासमुंद, संस्कृति एवं पुरातत्व विभाग, ये छत्तीसगढ़ जो पुरातत्व विभाग है उसके द्वारा इसको ग्रहण कर लिया गया है। इसकी जो बताते हैं यहाँ के निवासी, ये जो आप देख रहे हैं स्वास्तिक विहार, इसकी जो खुदाई है उस इसके ऊपर भी एक टीला हुआ करता था और वो जो टीला हुआ करता था वो टीले की जो खुदाई हुई वो उन्नीस सौ तिरपन से लेकर के उन्नीस सौ छप्पन तक इसकी खुदाई चली। और उस खुदाई के बाद ये आप देखेंगे किस तरह से आज भी यहाँ सुंदर तरीके से जो ईंटों का वो देखेंगे और ये फर्श देखेंगे। फर्शों के बाद आप ये देखेंगे जो दीवारें हैं ये तीन तीन फीट और उससे ज़्यादा की दीवारें हैं और दीवारों के साथ साथ जो ईंटें लगी हैं ईंटों के ऊपर, और ईंटों के ऊपर पूरा जो एक मिक्सचर मसाले का होता है वो मिक्सचर मसाले का जो इसमें है। तो ये छठी सत, छठी सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व की बातें हैं। उस समय का ये ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि ये छठी शताब्दी पूर्व जो यहाँ पर बौद्ध अवशेष जो यहाँ प्राप्त हुए हैं वो सब प्राप्त हुए हैं। और आप ये देखेंगे सामने जब हम इस विहार में आते हैं तो एक कमरा ये बना हुआ है और कमरे में आप देखेंगे कि कमरे में यहाँ किसी लकड़ी का इस्तेमाल नहीं है, बल्कि क्योंकि लकड़ी हो सकती है रही हो वो खत्म हो गई हो, लेकिन आप पत्थर देखेंगे कितना बड़ा पत्थर है। ये जो पूरा हम दरवाजा लकड़ी का बनाते हैं ये और लोहे का बनाते हैं, लेकिन उस समय का जो ये पत्थर है पूरा का पूरा इतना बड़ा पत्थर से दरवाजा बनाया गया है। ऊपर बाउंड्री भी है, ये नीचे सामने कमरा के तरीके से बनाया गया है। और आप ये देखेंगे, ये देखिए, ये आप देखेंगे ताला क्योंकि संरक्षित है, ये पुरातत्व विभाग द्वारा ग्रहण कर लिया गया है। तो आप देखेंगे तथागत बुद्ध की प्रतिमा इसके अंदर है और ये बहुत पुरानी प्रतिमा है। ये, ये जो निकली उन्नीस सौ तिरपन में खुदाई के बाद यहाँ पर निकली है, इसलिए इसको स्वास्तिक बौद्ध विहार का नाम यहाँ पर दिया गया है। और यहाँ पर असंख्य जो अभी बताया गया यहाँ के लोगों तो स्थानीय लोगों द्वारा 700 टीले बाकी हैं, उनको खोदना बाकी है। लेकिन सरकार की व्यवस्था, सरकार इस तरफ कोई ध्यान नहीं दे रही है जो बौद्धों की संस्कृति है। लेकिन सरकार के लोग जब कहीं बौद्ध देश में जाते हैं, विश्व के किसी देश में जाते हैं, तो वो कहते हैं कि हम बुद्ध की धरती से आए हैं, भारत की धरती से आए हैं, और वो भारत की धरती को बुद्ध का देश बताते हैं बाहर जा कर के, क्योंकि जो विश्व में सबसे ज़्यादा देश हैं वो बुद्धों के देश हैं और बुद्धों के देश हैं, और वो वहाँ जाकर ऐसा बताते हैं। लेकिन जब हमारी सरकार के लोग, भारत सरकार के लोग जब ऐसी अपने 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 देश में लौट करके आते हैं, लेकिन वो बौद्ध धर्म पे कोई काम नहीं करते हैं, बौद्धों की संस्कृति पे कोई काम नहीं करते हैं, बौद्धों के जो संरक्षित स्मारक हैं, बौद्धों की जो संस्कृति है उनकी पहचान है, बौद्धों का ये भारत देश रहा है, ये इस बात का प्रमाण है जहां हम खड़े हुए हैं। सिरपुर, सिरपुर इस बात का प्रमाण है जो छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर के पास पड़ता है। इस बात का ये प्रमाण है, आप देखेंगे इस बात का ये प्रमाण है कि यहाँ पर बौद्धों की संस्कृति रही है, बौद्धों के अवशेष हैं, बौद्धों के अवशेष मिलते हैं। आज भी भारत सरकार को इस तरफ ध्यान दे करके खुदाई करानी चाहिए। जो यहाँ पर 700 टीले लगभग बचे हैं, अभी उस तरह के टीले बचे हैं, उनको खुदाई करानी चाहिए। तो वहाँ पर, वहाँ पर निकलेंगे, वहाँ पर निकलेंगे बौद्धों के अवशेष निकलेंगे। ये देखेंगे आप जो बौद्ध विहार है, बौद्ध विहार है, इसके बारे में हमारे साथ जो हैं यहाँ पर स्थानीय निवासी हैं, जो मैं उनसे जानना चाहूँगा कि इसके बारे में बताएं कि ये सब क्या है।
ये जो आप सीढ़ियाँ देख रहे हैं, ये सीढ़ियाँ, इसका प्रमाण ये है कि यहाँ पर दो मंजिला बिल्डिंग हुआ करती थी। ये जितने भी यहाँ विहार मिले हैं सभी दो मंजिला ऊंचा है और उसके ये प्रमाण है कि आज भी वो सुरक्षित है वो सीढ़ियाँ।
आज भी सुरक्षित हैं वो सीढ़ियाँ। ये हमने देखा जो हम हॉट बाजार में गए थे, महानदी के किनारे गए थे, वहाँ भी इसी तरह की सीढ़ियाँ थीं और इसी तरह की सीढ़ियाँ यहाँ पर मिली हैं और जगह जगह इस तरह की सीढ़ियाँ मिली हैं कि महल रहा होगा ऊपर, लेकिन कभी ना कभी कोई या तो बौद्ध धर्म के विरोधी लोगों द्वारा, बौद्धों के जो उनको नहीं चाहते थे कि बौद्ध की संस्कृति यहाँ रहे, उनके द्वारा या तो दबा दिया गया, या कोई ऐसा भी अवशेष मिल सकता है कि यहाँ पर कोई भूकंप आया हो और भूकंप के बाद वो सारा सब कुछ तहस नहस हो गया हो और उसके बाद वो टीले यहाँ पर रह गए हों। लेकिन विशेष बात यह है क्योंकि इस चीज़ को नष्ट किया गया, इस चीज़ को देखा नहीं गया, तो इससे अनुमान ये लगा अगर भूकंप आता या भूकंप की हम कल्पना कर सकते हैं तो उसके बाद किसी ना किसी का तो शासन रहा होगा, कोई तो राजा रहा होगा, मुगलों का रहा हो, अंग्रेजों का रहा हो, किसी का रहा होगा, लेकिन वो उस चीज़ को निकालने का प्रयास करते, लेकिन किसी ने निकालने का प्रयास नहीं किया। कहीं ना कहीं ये ऐसे लोगों द्वारा दबाया गया, ऐसे लोगों द्वारा दबाया गया जो बौद्ध अनुयायियों के विरोधी थे, बौद्ध संस्कृति के विरोधी थे। वो कहीं ना कहीं बौद्ध धर्म को नष्ट करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने उसको मिट्टी के नीचे दबा दिया, उस पर टीले हो गए, उस पर कई गुना, कई हजार फुट ऊंची मिट्टियां चढ़ गईं। और वो जब आज खुदाई हो रही है भारत में, जहाँ जहाँ निकल रहे हैं वो बौद्ध के अवशेष निकल रहे हैं। इसलिए भारत देश बौद्धों का देश है और उस बौद्धों को देश को बचाने के लिए बौद्ध अनुयायियों को सिरपुर आने की ज़रूरत है, छत्तीसगढ़ राज्य में आने की ज़रूरत है। छत्तीसगढ़ जिले के राजधानी जो रायपुर है वहाँ से पिचासी किलोमीटर दूर सिरपुर आने की ज़रूरत है। आप वहाँ आइए, क्योंकि यदि आप बाबा साहब अंबेडकर की विचारधारा को, बाबा साहब ने जो बौद्ध धर्म पुनर्जीवित किया उसको आप बचाए रखना चाहते हैं और बाबा साहब की विचारधारा को बचाए रखना चाहते हैं, तो उसके लिए तथागत बुद्ध की विचारधारा को, तथागत बुद्ध के अवशेषों को बचाए रखना बहुत जरूरी है। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।